अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन से। मैंने सोचा मटन की मैं दो फ्रैंकीज आपके साथ शेयर करूँ, तो एक है मटन चीज़ फ्रैंकी और एक है mutton bhuna frankie. बहुत ही मज़ेदार है, दोनों डिफरेंट है, बहुत ही मज़ेदार है, चटपटी भी है। ज़रूर बनाइएगा और बहुत मज़ा आएगा आपको बना के। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फ्रैंकीज बनाते हैं। चलिए
तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से रोल, mutton bhuna rolls. बहुत ही डिलीशियस बनते हैं, इजी भी है, क्विकली भी बन जाते हैं, बढ़िया बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अच्छा, इस recipe में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आपको mutton bhuna roll के तरीके नहीं खाना है और रोटी पराठा फुल्का बटर नान के साथ एज अ ग्रेवी खाना है, थिक ग्रेवी, तो वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी कि आप कैसे बना सकते हैं इसमें से ही। और अगर आप मेरी तरह mutton bhuna rolls बनाना चाहते हो, ये देखिए क्या बढ़िया दिख रहा है और ट्रस्ट मी टेस्ट भी इतना बेहतरीन है कि आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। एक कुकर के अंदर तीन से चार टेबलस्पून घी डालिए, चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। वैसे मैं कुकर में बना रही हूँ, आप चाहें तो पतीली में भी बना सकते हैं। अब इसमें डाल दीजिए दो तीन काली मिरी, दो तीन लौंग, एक तेज पत्ता, आधा छोटे चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा और इसे तड़तड़ा जाने दीजिए। जब तड़तड़ा जाए तो तीन प्याज छुंदा काट के डाल दीजिए या लंबी स्लाइस करके डालिए, कोई बात नहीं। और इसे फ्राई कीजिए। आपने तब तक फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन, लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती, जैसे हम बिरिस्ता के लिए करते हैं वैसी। थोड़ा सा तेल कम लग रहा है तो मैं यहाँ तेल डाल रही हूँ। आप चाहें तो स्टार्ट में भी तेल का ही इस्तेमाल करें। अगर आपके पास बिरिस्ता पहले से है तो आपका टाइम और सेव हो सकता है। आप तो तीन बड़े प्याज का बिरिस्ता साइड पर रखिए। और यहाँ अब आप क्या प्रोसीजर करोगे मालूम है, जो आपने गरम मसाला डाला उसके बाद डायरेक्टली आप अदरक लहसुन के पेस्ट वाले प्रोसीजर पे आ जाओगे और ये पूरा जो प्याज करने का सेक्शन है वो स्किप कर दीजिए। यहाँ चलिए गोल्डन ब्राउन हो चुकी है प्याज, मैं डाल देती हूँ दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भून लीजिए। कच्चेपन की खुशबू चली जाए तब तक आपने भूनना है। वैसे मैं बना रही हूँ mutton bhuna rolls, तो इसके लिए मैंने इसकी बोटी आप देख सकते हैं गोश्त की इतनी छोटी छोटी की है, आप बड़े बड़े पीस रख सकते हो। आधा किलो गोश्त है ये, इसकी चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से अच्छे से धो लिया है, नितार लिया है। ये देखिए बोटी कितनी छोटी है क्योंकि हम रोल्स बना रहे हैं। आप ग्रेवी बना रहे हो तो आप उसके मोटे मोटे बड़े बड़े पीस रखिएगा। चलिए ये मैं डाल देती हूँ इसके अंदर कुकर में और इसे फास्ट आंच पर फ्राई कीजिए तकरीबन पाँच से सात मिनट तक। चलिए तकरीबन छः सात मिनट हो चुके हैं भून के। मैं बीच बीच में बार बार चला रही थी। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ दो टमाटर, छील निकाल लिए थे और इसको मैंने चॉपर में चॉप कर लिया था। आप चाहें तो बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। मिक्स कर लीजिए। इसमें डाल दीजिए नमक स्वाद अनुसार।
आधा छोटे चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चाय के चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, वैसे ये कश्मीरी अगर आपका ज़्यादा स्पाइसी हो तो कम डालिएगा। डेढ़ छोटा चाय का चम्मच या एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, मैं डेढ़ डाल रही हूँ। आधा छोटे चाय का चम्मच भुना हुआ और पिसा हुआ साबुत ज़ीरा पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर और आधा छोटे चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर। वैसे गरम मसाले का पाउडर आप घर में बना हुआ भी डाल सकते हैं, मैंने आपके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिया, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। इन चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए और एक दो मिनट तक भूनिए इसे फास्ट आंच पर। एक दो मिनट के बाद डाल दीजिए तीन टेबलस्पून दही और दही भी डालकर फास्ट आंच ही रहने दीजिए और बहुत अच्छे से इसे भी एक मिनट तक भूनिए, बार बार चलाते रहिए। अच्छा, अगर आपने प्याज को स्टार्ट में लाल नहीं किया और आपके पास बिरिस्ता है तो आप जब दही डालते हैं उसके टाइम पर ही आप बिरिस्ता तीन बड़ी प्याज का क्रश करके डाल दें, दोनों चीज़ों को मिक्स कर लें और एक मिनट तक फ्राई होने दें। ये देखिए एक मिनट हो चुके हैं और ये जो तेल आप देख सकते हैं कितने अच्छे से छूट चुका है। यहाँ बार बार चलाते रहिए और अब डाल दीजिए एक कप पानी। पानी डाल दीजिए, बहुत अच्छे से चला लीजिए इसे। कुकर का ढक्कन ढक दीजिए और तकरीबन एक दो सीटी फास्ट आंच पर खिला लीजिए। जब एक दो सीटी हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और उसे तकरीबन 12 से 15 मिनट तक स्लो आंच पर पकने दें। जब 12-15 मिनट हो जाए तो चूल्हा बंद कर दीजिएगा। अच्छा, अगर आप पतीली में बना रहे हैं प्रोसीजर वही रहेगा। यहाँ इस समय कुकर के ढक्कन के बजाय आप नॉर्मल लिड लगा दीजिए और तकरीबन आधे घंटे तक पकने रख दीजिए। बीच में आप एक बार चेक कर लीजिए, अगर ज़रूरत लगे तो थोड़ा पानी डाल दीजिए और स्लो आप आंच पर पकने रहने दीजिए। चलिए अब आटा लगा लेते हैं। दो कप आटा ले लीजिए मैदे का, आप एक कप मैदे का लीजिए और एक कप गेहूं का भी ले सकते हैं। मैंने दोनों मैदे का लिया है। अब डाल दीजिए नमक थोड़ा सा, तीन से चार टेबलस्पून घी, असली घी डाल रही हूँ। और पहले इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए अच्छे से। जब मिक्स हो जाए तो इन्हें गुनगुने पानी से बहुत अच्छे से आटा लगा लीजिए, सॉफ्ट आटा लगाना है। जब आटा बांध लें तो किचन टॉवल से इन्हें ढक कर साइड पर 15-20 मिनट के लिए रहने दीजिए। चलिए ये तकरीबन 15 मिनट हो चुके हैं, चूल्हा बंद कर दिया। अच्छा ठंडा हो जाए उसके बाद खोल कर चेक कर लीजिए। ये देखिए तेल कितना बराबर से ऊपर आ चुका है। अब मैं देख लेती हूँ कि मटन गल गया है कि नहीं। आपने बड़े-बड़े पीस रखे हो तो उसे भी चेक कर लीजिए। अगर लगे कि गला नहीं है तो थोड़ा सा पानी डालकर उसे एक दो सीटी और खिला लीजिए। चलिए ये मटन तो गल चुका है, बट अभी जैसे नाम है mutton bhuna, तो अभी हमें इसे भूनना है। ऑब्वियसली हमने स्टार्ट में भी भूना था, इस समय भी भूनना है, तभी ही भून भून के जो इसका नाम जस्टिफाई करेगा भूना गोश्त। चलिए अब मैं इसे है ना मीडियम आंच पर फिर से चूल्हा चालू कर दी हूँ और इसे थोड़ा सा दो तीन मिनट तक भूनती हूँ। अच्छा तेल ऊपर नहीं आ जाता और ये और ज़्यादा अच्छे से ड्राई आउट थोड़ा और नहीं हो जाता। इसमें अब मैं डाल देती हूँ एक छोटा चाय का चम्मच कसूरी मेथी सूखी हुई, इसे क्रश करके डाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए, बार बार चलाते रहिए। जब हम भूनते हैं तो बहुत ज़्यादा बाहर उड़ता है, तो उसके लिए मैं क्या करती हूँ, हमेशा ये जो ढक्कन है उसे मैं उसकी रबड़ निकाल कर थोड़ा सा ऐसा खुला रख कर ढक देती हूँ। बार बार बीच बीच में थोड़ी थोड़ी देर में खोल खोल के इसे चलाते रहिए और इसे फिर से बाहर उड़े ना, इस तरीके से आप ढक दीजिए। हल्का ढाकिएगा, पूरी तरीके से बंद मत कीजिए। चलिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं भूनकर मीडियम आंच पर बार बार मैं बीच में चला रही थी। ये आप देख सकते हैं अच्छी थिक ग्रेवी हो चुकी है। मटन को एकदम लक्के टाइप ग्रेवी है, इसमें थिक ग्रेवी ही होनी चाहिए। और तेल ऊपर आ चुका है, इसका मतलब बहुत अच्छे से भुना चुका है। जो पानी वगैरह हमने डाला था वो पूरा अच्छे से ड्राई हो चुका है। तो अब मैं डाल देती हूँ एक छोटा चाय का चम्मच नींबू का रस, मिक्स कर लीजिए और चूल्हे को कर दीजिए बंद। और इसमें डाल दीजिए एक से दो हरी मिर्चियाँ बारीक काट कर और खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए। अच्छा, अब अगर आप मटन भूने के हिसाब से सर्व करना चाहते हो तो इसे गर्मा गर्म पराठा, लच्छेदार पराठा या फिर रुमाली रोटी या फिर नान के साथ गर्मा गर्म सर्व कीजिए। देखिए क्या बढ़िया सा टेक्सचर आया है इसमें। इन वैसे इन तीनों की recipe लिंक मैंने आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिया, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। बट मैं बना रही हूँ मटन भुना रोल, तो आगे हम और प्रोसीजर करते हैं। इसको साइड पर रखिए। चलिए अब हम आते हैं आटे की ओर। 20 मिनट हो चुके हैं। इसके आप तकरीबन इक्वली डिवाइड इसे पोर्शन में कीजिए, आठ, आप चाहें तो सात भी बना सकते हैं। और इसे बहुत अच्छे से रोल कीजिए और इस तरीके से पेड़े बना बना के साइड पर रखिए। आप बड़े बड़े बनाएंगे तो सात आठ बनेंगे, आप छोटे पेड़े लेंगे तो तकरीबन ज़्यादा रोटियां बनेंगी। चलिए तवा फास्ट आंच पे चालू कर दीजिए। जब अच्छा गर्म हो जाए तो इसे मीडियम कर दीजिए और एक पेड़ा लीजिए, थोड़ा सा सूखा आटा डालिए और इसे एक मीडियम साइज्ड रोटी बना दीजिए, ना ही मोटी ना ही एकदम पतली। जब बेल लें तो ये जो तवा है इसके ऊपर डाल दीजिए। आठ दस सेकेंड उसे फ्राई कीजिए, पलट दीजिए और आठ दस सेकेंड पीछे का फ्राई कीजिए। कच्ची पक्की रोटी पक जाए तो इसे निकाल कर साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से दूसरा बेलिए और उसे भी इसी तरीके से कच्चा पक्का रोटी करके उसे साइड पर रख दीजिए। चलिए मैंने तकरीबन चार रोटी बना ली है और आप चाहें तो आठों आठ बना लें, बट मैं आ, अभी चार बना रही हूँ, चार शाम को बनाऊंगी। तो ये देखिए चारों रोटी मेरी कच्ची पक्की बन चुकी है। कुछ देर के बाद मैं यहाँ अब सर्व कर रही हूँ। तो चूल्हा चालू कर दिया मैंने तवे का, फास्ट आंच पर गरम हो गया तो मीडियम आंच कर दीजिए। और अब इसमें आप चाहें तो बटर लगाएं या थोड़ा सा तेल या घी से इसे रोस्ट कर लें। उलट पलट करते जाएं और आपने तब तक ये रोटी को पकाना है जब तक ये पूरी तरीके से पक नहीं जाती तब तक। चूल्हे को मीडियम आंच रखिएगा।
चलिए ये बहुत अच्छे से पक चुकी है, तो अब मैं इसमें डायरेक्टली असेंबल कर लेती हूँ भुना रोल्स को। ये हरी चटनी है, मैंने अभी फ्रेशली बनाई है, इसका लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। ये कुछ हरी मिर्चियाँ हैं, थोड़ा सा चाट मसाला, ये जैसे अभी मैंने आपको बताया हरी चटनी फ्रेशली बनी हुई है। ये एक प्याज को मैंने मोटा मोटा काट लिया है, ये कोथमीर है और ये है रोटी अभी जो मैंने गर्मा गर्म बनाई है। आप चाहें तो बटर पेपर पे रखें, वैसे मेरे पास नहीं है तो मैंने फॉइल पेपर लिया है। और अब इसे असेंबल करते हैं। सबसे पहले ये जो हरी चटनी बनाए हैं इसका आप पहले लेयर लगा दीजिए, स्प्रेड आउट कर दीजिए हमारी रोटी के ऊपर अच्छे से। उसके बाद मैंने ये जो भुना गोश्त है इसे साइड पर गरम करने रख दिया था, तो ये गर्मा गर्म दो तीन टेबलस्पून डालिए बीच में सेंटर में। थोड़ी सी मैंने प्याज डाली है, कोथमीर डालिए, हरी मिर्ची डालिए, थोड़ा सा चाट मसाला स्लाइट ही डालिएगा, आप चाहें तो टोटली स्किप कर सकते हैं। इसे फटाफट रोल कीजिए और गर्मा गर्म सर्व कीजिए। ये रेडी हो गया हमारा भुना mutton roll. इसी तरीके से सारे बना लीजिए। मैं एक पॉइंट बताना चाहूँगी, मैं एक एक करके उसे फ्राई कर रही हूँ और इसे असेंबल कर रही हूँ। आप चाहें तो सारी रोटियों को फ्राई कर लें एक साथ और फिर असेंबल करें, दोनों ही वे सही है।
और हरी मिर्चियाँ और लाल मिर्चियाँ इस recipe में अपने स्वाद अनुसार डालें।
चाट मसाला ज़्यादा मत डालिएगा, एकदम चुटकी डालिए, वरना स्किप कर दीजिए।
सबसे पहले हम आटा लगा लेते हैं फ्रैंकी की रोटियों के लिए। तो एक बड़े से बर्तन के अंदर दो कप भरकर मैदे का आटा डालिए, नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए। मैंने आधा छोटे चाय का चम्मच डाला है और मैं यहाँ चार से पाँच टेबलस्पून असली घी की डाल रही हूँ, आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं। अब इसे सबसे पहले तो बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आटा लगा लीजिए। जैसे नॉर्मल हम आटा गूंदते हैं तो सॉफ्ट आटा लगा लीजिएगा, एकदम हार्ड आटा नहीं गूंदना है। जब अच्छे से सॉफ्ट आटा आप लगा लें तो थोड़ा सा तेल लगाकर इसके ऊपर किचन टॉवल रख कर तकरीबन दस पंद्रह मिनट के लिए साइड पर रहने दीजिए। चलिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, एक बार आटा मसल लीजिए और उसके पेड़े बना लीजिए। तकरीबन मैं आटा बना रही हूँ, आपको जितने बनाने हैं आप उतने बनाइए पेड़े। अब सबसे पहले एक पेड़ा लीजिए और इसे थोड़ा सा सूखा आटा लगाइए और मीडियम साइज़ की रोटी बेल लीजिए इस तरीके से। अब एक तवे को अच्छा गरम कर लीजिए। जब अच्छा गरम हो जाए तो ये जो रोटी है ये डालकर इसे उलट पलट करते जाएं और मीडियम आंच पर सेक लें। आप चाहें तो पूरी तरीके से भी सेक सकते हैं, बट मैं पूरी तरीके से सेक नहीं रही हूँ और मैं कच्ची पक्की सेक रही हूँ। जब कच्ची पक्की हो जाती है तो इसे निकाल कर मैं साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से सारी आप सेक लीजिए। आप चाहें तो मेरी तरह कच्ची पक्की सेकिए या फिर पूरी तरीके से सेक लीजिए और साइड पर रख दीजिए और इसे एक कपड़े के अंदर ढक कर रखिएगा। हाँ।
ये है आधा किलो मटन बोनलेस, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धोकर नितार कर मैंने ये एक बड़े से बर्तन में डाल दिया था। ये जो बोटी है ना, ये चना बोटी साइज़ करवाई है मैंने। ये दो मीडियम साइज़ की प्याज है। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए कुकर का, थोड़ा सा ही हल्का तेल डालिए और ये प्याज को बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर लाइट गोल्डन ब्राउन होने दीजिए। ज़्यादा डार्क नहीं करनी है, सिर्फ लाइट करनी है। देखिए हल्की इतनी लाइट हो तो यहाँ पर डाल दीजिए सारा हमने धोकर नितार कर गोश्त रखा है वो सारा डाल दीजिए। अब इसमें दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। मैंने चूल्हा अभी स्लो कर दिया क्योंकि प्याज ज़्यादा लाल ना हो जाए ना इसके लिए। चलिए एक बार चला लीजिए और चूल्हा मीडियम फिर से कर देती हूँ और इसे बार बार चलाते हुए ना जब तक ये जो हमारे मटन का कलर चेंज नहीं हो जाता ना तब तक बार बार चलाते हुए इसे पका लीजिए। जब मटन कलर चेंज कर दे तो नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, आधा छोटे चाय का चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए, चार छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर डालिए और दो छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए। वैसे आप कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं स्पाइस को। अच्छा, आपका ज़्यादा स्पाइसी हो तो आप कम ही डालिएगा स्पाइस। अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ आधा छोटे चाय का चम्मच भुना और पिसा हुआ ज़ीरा पाउडर, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर। सारी चीज़ों को सबसे पहले तो बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आधे एक मिनट तक ये मसालों को भूनिए। आप चाहें तो थोड़ा पानी का छींटा डालकर भी भून सकते हैं, मैंने पानी नहीं डाला है। अच्छा, अब जब एक मिनट हो जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक सवा कप जितना पानी, या आप पानी उस हिसाब से डालें कि आप गोश्त के लिए कितना पानी लगता है आप उस हिसाब से डाल दीजिएगा। मैंने एक सवा के दरमियान डाला है। मैं एक चीज़ <laughs> डालना भूल गई थी, तो आप जब मसाले डालें ना उसके बाद जब आप भून लें मसालों को तो दो टेबलस्पून दही डाल लीजिएगा और इसे आधे एक मिनट तक बार बार चलाते हुए भून लीजिए। उसके बाद आप पानी डालिएगा। चलिए भून चुकी है, मैं थोड़ा सा चाट मसाला डाल देती हूँ वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच जितना, और जब डाल दें मिक्स कर लें और इसको ढक दीजिए और सीटी लगाकर, और समझिए ना एक सीटी फास्ट आंच पर खिला लीजिए और चूल्हा स्लो कर कर तकरीबन पंद्रह मिनट तक स्लो आंच पर रहने दीजिए। उसके बाद बंद कर दीजिएगा। अच्छा कम्प्लीटली ठंडा हो जाए तो ये देखिए मैंने खोल लिया है और मटन अच्छे से गल चुका है। आप चेक कर लीजिए, अगर नहीं गला हो तो थोड़ा सा पानी डाल के फिर से गलाने रख दीजिए। मैं थोड़ी खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल रही हूँ। अच्छा, पानी आपसे बाय मिस्टेक ज़्यादा हो गया हो तो आप पानी को इस समय फास्ट आंच पर सुखा लीजिए और फिर कोथमीर डाल दीजिए। टोटल मैं आठ फ्रैंकी बना रही हूँ, बट अभी इस वक्त ना मैं सिर्फ चार ही बनाऊंगी। तो वो चार के हिसाब से है ना मैं तीन अंडे ले रही हूँ। उसमें नमक काली मिर्च डालकर इसे फेंट कर साइड पर रख दीजिए। अब बाकी की चार मैं रात को बनाऊंगी, बट आप अगर आठों आठ अभी ही बना रहे हैं, आठ नौ अभी ही बना रहे हैं, तो आप तकरीबन पाँच छः अंडों को फेंट लीजिएगा।
ये है चाट मसाला, ये है रोटियाँ जो हमने कच्ची पक्की करके रखी है, और वो है प्याज। प्याज को मैंने तीन लिए हैं, छुंदा किए हैं और दो तीन हरी मिर्चियाँ उसे बारीक काट लीजिए उसमें। थोड़ा सा सिरका डाल दीजिए और मिक्स कर लीजिए। अच्छा, ये जो प्याज वाला प्रोसीजर है ना सिरका डालने का, ये आप एंड टाइम पे ही कीजिएगा जब आप फ्रैंकी बना रहे हो, पहले से बनाकर मत रखिएगा, नहीं तो खट्टा ज़्यादा हो जाएगा। एक फ्राई पैन को अच्छा गर्म कर लीजिए, अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए और ये जो रोटी हमने साइड पर कच्ची पक्की बना कर रखी थी, ये सारों को एक एक करके अच्छी पूरी तरीके से दोनों ओर करते हुए सेक लीजिए। आप चाहें तो कपड़े की मदद से सेकें या फिर स्पैचुला से सेकें, लेकिन दोनों ओर से अच्छे से सेक लीजिए। जब दोनों ओर से अच्छे से सेक लें तो मैंने हल्का सा चूल्हा स्लो किया है और ये अंडा जो साइड पर रखा था उसे डाल दीजिए चार पाँच टेबल स्पून जितना, और इसे दस बीस सेकंड पकने दीजिए। अब मैंने थोड़ा सा मीडियम आंच कर दिया चूल्हे को और अब क्विकली पलट दीजिए और वहाँ पर आप चाहें तो तेल लगा सकते हैं या फिर घी डाल दीजिए। मैंने घी लगाया है सो दैट हमारे जो ये है अंडे वो पीछे की साइड से अच्छे पक जाएंगे ना। तो अंडे जब पक जाए पीछे की साइड, ऊपर की साइड मैंने मक्खन लगाया अच्छे से, फिर उलट पलट करते हुए दोनों ओर से अच्छे से सेक लें और इन्हें निकाल लें। तो एक साइड में मैंने घी लगाया है सो दैट हमारे जो अंडे हैं वो अच्छे से पक जाए और ऊपर का जो कवरिंग का साइड था वहाँ पर मैंने मक्खन लगाया। चलिए इसी तरीके से सारे आप एक एक करते बनाते जाएं और साइड पे रखते जाएं। अच्छा, मैं ना सारी रोटियों को सेक लेती हूँ, अंडे लगाकर बहुत अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ और एक साथ कर रही हूँ मैं। अब आप चाहें तो एक रोटी को सेक लें और अच्छे से फ्राई कर लें अंडा वगैरह लगा के, और उसके ऊपर सारा असेंबलिंग कर लें मटन की और एक एक करके आप बनाकर सर्व कर सकते हैं। लेकिन मैंने एक साथ रोटी बना ली कि झंझट ही नहीं ना। अच्छा, अब इसके यहाँ गर्मा गर्म रोटी लीजिए और जहाँ आपने अंडा फ्राई किया है ना वो वाले साइड पर आप पहले तो ये सिरके वाली प्याज, हरी मिर्ची वाली प्याज नीचे रख दीजिए। थोड़ा सा आप चाहें तो चाट मसाला स्प्रिंकल कर सकते हैं। इसके ऊपर मैं डाल देती हूँ ये हमारा जो मटन बढ़िया सा गरम करके मैंने यहाँ डाल दिया एक दो टेबलस्पून जितना, और फिर से थोड़ा सा चाट मसाला मैं डाल रही हूँ और थोड़ी सी कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और खूब सारी चीज़ को खुरच कर इसके ऊपर डाल दीजिए और इसे लपट दीजिए, बहुत अच्छे से टाइटली रोल कर लीजिए और ये बन गई हमारी एक मटन चीज़ फ्रैंकी, बढ़िया सी मज़ेदार। इसी तरीके से सारी फ्रैंकीज बना लीजिए एक एक करके। स्पाइस मैंने मेरे हिसाब से एडजस्ट किया इस रेसिपी में, आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, चाहे वो हरी मिर्ची हो या लाल मिर्ची का पाउडर हो। अच्छा, मैंने चाट मसाला दो जगह पर डाला है, प्याज के ऊपर भी डाला है और मटन के मिक्सचर के ऊपर भी डाला है। आप चाहें तो एक ही जगह पर डाल सकते हैं या टोटली स्किप कर सकते हैं। तो चलिए ये बन चुकी है, गर्मा गर्म मज़ेदार सर्व कीजिए। अच्छा, मैंने फ्रैंकीज़ की सीरीज़ शुरू की है, बहुत बढ़िया बढ़िया डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की मैंने फ्रैंकीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है, सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, ज़रूर चेक कीजिएगा और बनाइएगा।
तो है ना मज़ेदार recipe. अगर आप ये वाली मेरी recipe बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए ये वाले वीडियो को, और उससे ज़्यादा अच्छा लगा हो तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में ये वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगे एक नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।